नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, आप देख रहे हैं RCC water tank की कंस्ट्रक्शन स्टेप्स का पार्ट नंबर थ्री। इससे पहले दोस्तों हम दो पार्ट बना चुके हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपने पहले के दो पार्ट देख लिए होंगे और यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें अभी जाकर चेकआउट कीजिए। और यदि आपको सारे पार्ट्स एक साथ देखने हैं तो उसकी भी वीडियो हमारे चैनल पे उपलब्ध है। आप चाहे तो चारों पार्ट्स एक साथ भी देख सकते हैं। वह वीडियो साढ़े बत्तीस मिनट की है। आप चैनल पर RCC water tank सर्च करेंगे तो आपको वो मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, मेरे पास एक क्वेश्चन आता है कि क्या हमें RCC water tank में कॉलम बीम बनाने की आवश्यकता है या नहीं। तो मित्रों, यदि आप लोग एक नॉर्मल घर बना रहे हैं जो कि आपके फैमिली और कुछ किराएदारों के लिए होगा, तो उसमें आपको इतना बड़ा water tank बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है जिसमें हमारे सेपरेट कॉलम्स की आवश्यकता हो। जनरली जो बहुत बड़े water tank होते हैं उनके लिए हम सेपरेट कॉलम्स का प्रावधान करते हैं, पर एक नॉर्मल रेजिडेंशियल घर के लिए water tank में सेपरेट कॉलम्स देने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, यदि हम बीम की बात करें तो दोस्तों जब आपकी प्लिंथ बीम डाली जाएगी तो आप इस water tank के ऊपर ज़रूर से ज़रूर प्लिंथ बीम का निर्माण करवाएं, ताकि दोस्तों जब हम स्लैब डालें तो उस पर आने वाला गाड़ी का लोड इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होकर हमारे कॉलम्स में चला जाए। मित्रों, मैंने यहाँ पर गाड़ी का उदाहरण इसलिए दिया है क्योंकि जनरली ऐसा देखा गया है कि लोग water tank के ऊपर गैरेज बनाते हैं और हमारे सब्सक्राइबर का भी यही सवाल था कि क्या हम water tank के ऊपर गैरेज का निर्माण कर सकते हैं क्या। तो मित्रों, आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा कि जी हाँ, आप लोग कर सकते हैं। Civil Engineering के मुताबिक यह कोई गलत नहीं है, यह एक प्रकार से जगह का यूटिलाइजेशन करना होता है। पर मित्रों, वहीं हम वास्तुशास्त्र की बात करें तो वास्तुशास्त्र इस चीज़ को अलाउ नहीं करता है कि आप water tank के ऊपर कुछ भी कंस्ट्रक्ट करें या फिर अपनी गाड़ी को पार्क करें। पर दोस्तों, आजकल देखा गया है कि ज़मीनों के दाम इतने हो गए हैं कि हमें वास्तुशास्त्र को बहुत हद तक कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। पर फिर भी मैंने आपको बता दिया ताकि आपको जानकारी रहे। अब हालांकि यदि हम वास्तुशास्त्र की बात करें तो इसमें कई सारे टॉपिक्स आते हैं कि जैसे हमें water tank को किस दिशा में बनाना चाहिए और क्यों बनाना चाहिए। पर दोस्तों, इस वीडियो में मैं ये सब चीज़ कवर नहीं करने वाला हूँ क्योंकि दोस्तों इससे हमारी वीडियो हद से ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इसको किसी और वीडियो में कवर करेंगे। पर फिलहाल आप यदि अपने water tank के ऊपर कार को पार्क करना चाहते हैं तो आपको बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे हमारी स्लैब की मोटाई कम से कम पाँच इंच होनी चाहिए। उसके अलावा जो फ्लोर स्लैब में बार्स उपयोग किए जाएंगे वह भी बारह एम एम के मेन बार और दस एम एम के डिस्ट्रीब्यूशन बार कम से कम होने चाहिए। मित्रों, यदि हम बार्स के बीच में डिस्टेंस की बात करें तो मेरे हिसाब से दो बार्स के बीच की दूरी कम से कम छः इंच सेंटर टू सेंटर होनी चाहिए। हालांकि इन सब चीज़ों की डिटेल्स आपको अपनी ड्राइंग में मिल जाएगी और आपको अपनी ड्राइंग ही फॉलो करनी है। यहाँ मैं आपको जो नॉलेज दे रहा हूँ उसे आप एक प्रकार से बेसिक नॉलेज मान लीजिए। और मित्रों, एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि जब आप लोग बेस स्लैब की कास्टिंग करें तो वह एक ही दिन में हो जानी चाहिए। मतलब जिस प्रकार से हम छत की ढलाई को एक दिन में कंप्लीट कर देते हैं, उसी प्रकार से बेस स्लैब की ढलाई भी एक दिन में ही कंप्लीट होनी चाहिए। दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप tank के ऊपर जब स्लैब कास्ट करें तो वह अलग से करें और बाकी की पूरी स्लैब की कास्टिंग अलग से करें।
यह पूरी स्लैब एक ही दिन में एक ही साथ कास्ट होनी चाहिए। मित्रों, हमारे सब्सक्राइबर का अगला सवाल था सीढ़ियों के बारे में कि हम अंडरग्राउंड water tank में सीढ़ियाँ कैसे लगाएंगे। तो मित्रों, सीढ़ियों के मामले में आपके पास दो तरह के ऑप्शन है। पहला आता है पीवीसी की सीढ़ियाँ और दूसरी आती है हमारी मेटल की सीढ़ियाँ। ऑब्वियसली बात है दोस्तों, जो हमारे पीवीसी की सीढ़ियाँ आती है वह बनी बनाई आती है और वह बहुत सस्ती भी पड़ती है। पर यदि हम मेटल की बात करें तो यदि आप मेटल की सीढ़ियाँ लगाना चाहते हैं तो मेटल में सबसे अच्छी चॉइस जो मानी जाती है वह है स्टेनलेस स्टील की सीढ़ियाँ। पर दोस्तों, यदि आप मेटल की सीढ़ियाँ बनवाएं तो आप एक चीज़ का जरूर ध्यान रखिएगा कि हमें बिल्कुल गोल और सपाट पाइप नहीं बनवाने हैं। जी हाँ दोस्तों, कई लोग क्या करते हैं कि उनको बहुत ज़्यादा फिनिश्ड बनवाते हैं। उस कारण क्या होता है फ्रेंड्स, अगर हमें कभी रिपेयर या मेंटेनेंस के लिए उतरने की आवश्यकता पड़ी तो हमारा पैर उस पर से फिसल सकता है। इसलिए हो सके तो जो हमारी मेटल की सीढ़ियाँ बनेगी उस पर आप लाइंस का निर्माण जरूर करवाएं, ताकि रफनेस के कारण हमारी पैरों की ग्रिप उस पर अच्छी तरह बनी रहे। मित्रों, यदि आप कभी स्विमिंग पूल गए होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर एसएस की सीढ़ियों का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि यह बहुत लंबे समय तक जंग नहीं खाती है और पानी के साथ रिएक्ट नहीं करती है। अब यदि मैं आपको एसएस की ग्रेड के बारे में बताऊं तो यदि आपका बजट आपको अलाउ करता है तो 304 ग्रेड में आप अपनी सीढ़ियों का निर्माण करवाएं। हालांकि यदि आप चाहें तो 202 ग्रेड में भी सीढ़ियों का निर्माण करवा सकते हैं, पर मेरी सलाह आपको ये रहेगी कि यदि आपको लंबे समय तक चलने वाली सीढ़ियाँ बनवानी है तो आप इसका निर्माण 304 ग्रेड में करवाइए। अब हालांकि कई लोग तो ऐसा भी करते हैं कि आयरन पर एसएस की कोटिंग करवा लेते हैं, पर दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं वह चीज़ इतनी ज़्यादा सक्सेस नहीं है। कुछ सालों बाद आपका जो अंदर का आयरन है वह रस्टिंग करने लगेगा और आपकी कोटिंग भी बहुत जल्दी ही ख़राब हो जाती है। इसलिए यदि आप मेरी सलाह माने तो प्योर एसएस में ही इसका निर्माण करवाएं। मित्रों, जो ये एसएस की सीढ़ियां हैं इन्हें आप tank के बन जाने के पश्चात भी आराम से फास्टनर की सहायता से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। मित्रों, अब अगले सवाल पर आते हैं कि क्या हमें RCC water tank का बेस और साइड की वॉल्स एक ही दिन में कंस्ट्रक्ट करनी है या फिर पहले दिन में बेस और बाकी दिनों में साइड वॉल्स कंस्ट्रक्ट करनी है। तो मित्रों, इसका सरल सा उत्तर है कि सबसे पहले आपके बेस की ढलाई होगी, फिर उसके बाद जब वो सेटल हो जाएगा उसके बाद हम साइड के वॉल्स की शटरिंग करके साइड वॉल्स की कास्टिंग शुरू करेंगे। ओके फ्रेंड्स, पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सरिया पहले ही बन जाएगा क्योंकि दोस्तों हमें एल की लेपिंग देनी होती है, इसलिए हम बेस का और साइड का सरिया एक साथ बांधते हैं। पर कास्टिंग अलग-अलग दिन की जा सकती है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। पर दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप यदि साइड वॉल्स की कास्टिंग करने लगे तो डेढ़ मीटर तक कम से कम आपको कास्टिंग करनी ही करनी है, मतलब साढ़े चार फीट तक आपको कास्टिंग करनी है। उसके बाद ही आपको विराम देना है। जब तक वह साढ़े चार फीट सेटल ना हो जाए तब तक हमें नए सिरे से कास्टिंग नहीं करनी है।
ओके Friends, मित्रों हमारा अगला सवाल है water सीमेंट रेशो पर कि RCC water tank के निर्माण में हमारा water सीमेंट रेशो कैसा रहेगा। तो मित्रों ना तो ज़्यादा गीला रहेगा और ना ही ज़्यादा सूखा रहेगा। आप एक प्रकार से ये कह सकते हैं कि हम मीडियम गीले कंक्रीट का इस्तेमाल करेंगे कास्टिंग में, क्योंकि दोस्तों यदि आप कंक्रीट में water का रेशो ज़्यादा बढ़ा देंगे तो उससे हमारा स्लरी का सेग्रीगेशन होने की संभावना बहुत हद तक बढ़ जाती है। और यदि पानी का रेशो कम रखेंगे तो भी आपकी कास्टिंग ठीक से नहीं हो पाएगी, क्योंकि दोस्तों इसमें भी डर ये रहेगा कि बीच में हनीकॉम्ब बच जाए। और यदि आप water का रेशो ज़्यादा करते हैं तो उसमें भी हमारे हनीकॉम्ब का डर रहता है। पानी की मात्रा ज़्यादा करना या कम करना दोनों ही चीज़ खतरनाक होती है कंक्रीट के लिए। और यदि आपको किसी प्रकार का शक है कि हमारा water ज़्यादा या कम है तो आप अपने साइट इंजीनियर से कहकर स्लम्प टेस्ट करवा सकते हैं। उससे ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि क्या हमारी कंक्रीट का मिक्सचर सही से बनकर तैयार हुआ है या नहीं। मित्रों अगला सवाल है कि वाइब्रेटर का उपयोग कितना करना है और कैसे करना है। तो मित्रों यदि हम वाइब्रेटर के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग बहुत ज़रूरी है। आपको कास्टिंग करते समय वाइब्रेटर का इस्तेमाल करना ही करना है। पर अब बात करते हैं कि वाइब्रेटर का इस्तेमाल कैसे करना है। तो मित्रों हमेशा एक चीज़ का ध्यान रहे कि जब भी आप कास्टिंग करवाएं तो जो वाइब्रेटर होता है वह सरियों के टच नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों ऐसा नहीं है कि यदि गलती से टच हो जाए तो आप उस पर भी रिएक्ट करें, क्योंकि दोस्तों गलती से टच हो सकता है, पर यदि इंटेंशनली जानबूझकर यदि बार बार सरियों पर टच किया जाता है तो वह चीज़ बहुत गलत है, वह नहीं होनी चाहिए, यह आप इंश्योर कीजिएगा। और मित्रों कई लोगों की क्या आदत होती है कि वह कास्टिंग करते समय सरिये हिलाते हैं। वह ये सोचते हैं कि सरियों के हिलाने से हमारी कंक्रीट का कॉम्पैक्शन अच्छा होगा, पर दोस्तों ये और भी खतरनाक चीज़ है। अगर कोई आपके सरिये हिला रहा है तो उसे वहीं रोक दीजिए, क्योंकि यदि सरिया टेढ़ा हो गया तो वह किसी भी कंडीशन में सीधा नहीं हो सकता। मतलब सरिये का जरा भी बेंड हो जाना आपके RCC water tank के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि दोस्तों यह पूरी लोड की कैलकुलेशन बिगाड़ देता है। एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं कि हमारा काम खराब हो जाता है। और मित्रों बात रही वाइब्रेटर की, तो आप ये ध्यान रखिए कि वाइब्रेटर का उपयोग हो, पर आप ये भी ध्यान रखिए कि वाइब्रेटर का अधिक उपयोग ना हो, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि कई लोग एक ही एक जगह बहुत ज़्यादा वाइब्रेटर लगाते हैं, उससे भी सीमेंट की स्लरी और एग्रीगेट का सेग्रीगेशन हो जाता है। मतलब हमारी सीमेंट की स्लरी और एग्रीगेट अलग अलग हो जाते हैं और इस कारण हनीकॉम्ब की समस्या आ जाती है। तो मित्रों इसी के साथ इस वीडियो का अंत करते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको वीडियो का अगला भाग सजेशन में मिल रहा होगा, आप चाहे तो डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करके उस पार्ट पर मूव ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे इस वीडियो के चौथे भाग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।